नमस्कार मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, मैं आप सबसे आज एक सवाल पूछना चाहती हूँ, क्या आज के इस समय में कोई वेक्ती ऐसा है, जिसे कोई समस्या नहीं है, जो किसी परिशानी से नहीं जूच रहा है। जी हाँ, या उसके जीवन में कोई भी ऐसी समस्या नहीं है, जिसको लेकर वो परिशान हो, चाहे वो उसका प्यार को लेकर हो, पैसे को लेकर हो, या फिर अगर प्यार और पैसा दोनों है, तो घरेलू समस्या को लेकर, और जवाब सबका यहीं आता है, नहीं, ऐसा नहीं है, हमें कोई ना कोई परिशानी है कुछ समस्याओं दोस्तों हमारी ऐसी होती है जो ना हम किसी से कह पाते हैं और ना ही वो समस्याओं हमारी सहने योगे होती है कि हम उन्हें सह सके आपकी ऐसे ही समस्याओं का ऐसी ही परिशानियों का समधान होता है वशी करक जी हाँ और ये समधान आपके लिए लेकर आई हूँ मैं दोस्तों कई लोग जो है अपनी समस्याओं के समधान के चक्कर में गलत तरीकों में पढ़ जाते हैं जैसे टोने टोटके वो गलत टोने और टोटके में पढ़ जाते हैं जिसकी वज़े से उनको लाप ना होकर हानी हो जाती है लेकिन किस तरह आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं किसी तरह उसे पूर्ट तहां अपना बनाना चाहते हैं अगर आपका प्यार खो गया है तो किस तरह आप उसे हासल कर सकते हैं और एक और बात मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप कहीं लगताव जॉब कर रहे हैं और आपका senior है कि वो आपका promotion होने ही नहीं दे रहा तो किस तरह आप अपने सीनियर को अपने वश में करकर उससे अपना मन जहा काज करवा सकते हैं, अपना प्रमोशन करवा सकते हैं, ये मैं आपको बताऊंगी, तो दोश्तों और एक और बात मैं आपको बतादू कि इस वीडियो को बिना स्किप करें देखिएगा, अगर आप का वशी करण अधूरा रह जाएगा, तो आईए चलिए वशी करण की विधी के बारे मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगी, कि हमें सामगरी क्या-क्या चाहिए, दोस्तों इसके लिए हमें सामगरी चाहिए, एक फोटो, वो व्यक्ति जिसको आपको वश में करना है, उसकी एक फोटो, हमें चाहिए सिंदूर, मिश्री, और हमें चाहिए थोड़ा गंगा जल, तो दोस्तों इन सब समान की मदद से, इन सब चीजों की मदद से, किस तरह आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं, किस तरह पूंट तहा उसको आपके पा आप का खास तोर पर ध्यान रहे, ये प्रचंड वशीकरन है, और इस वशीकरन को सिर्फ वसिफ सही कामों के लिए ही प्रियोग करें, मेरा आप से दावा है कि अगर इस तरीके का प्रियोग आप सही तरीके से करते हैं, जिस तरह मैं बतलाओंगी, पूंड रूप से उसी तरह प्रियोग करते हैं, तो इसका 100% फायदा आपको मिलेगा और आपकी समस्या का समधान हो जाएगा, तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आखिरकार आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सिंदूर लेना है, आप थोड़ा सिंदूर और उसमें गंगा जल मिलाईए, और वो व्यक्ति की फोटो, जिस पे आपको वशीकरन करना है, जिसे आपको अपना बनाना है, तो इस फोटो के उपर आपको इससे एक स्वास्थिक का निशान बनाना है, कुछ इस तरह, तो जब आप इस फोटो पर स्वास्थिक का निशान बना देंगे, उसके बाद इसके लिए आपको जो है मिश्री की अवशक्ता पड़ेगी, और एक बहुत जरूरी चीज मैं आपको बताओ, इसमें जो आपको जरूरत पड़ेगी, वो है एक मोमबत्ती की, जी हाँ, एक और मोमबत्ती जो आपको जो है इस विधी को कारगार करने में सिद्ध होगी, इस विधी को कारगर करेगी और आपकी समस्याओं का समधान करेगी, और ये किस तरह होगा, जब आप इस फोटो पर स्वास्थिक बना देंगे, तो आपको मिश्री के कुछ दानों को अपने हा मंत्र उचारण करना है यह मंत्र बहुत ही सिद्ध मंत्र है इसके उचारण मात्र से ही वो व्यक्ति आपके वश में हो जाता है जिसे आप अपना बनाना चाहते हैं तो आईए ये मिश्री के दानों को हाथ में लेकर किस तरह मंत्र उचारण करना है और माल लीजे कि जैसे आप वशिकरण करना जा रहे हैं उनका नाम है पूजा तो किस तरह आप जो मंत्र है उसका प्रियोग करेंगे ओम क्लीम क्लूम पूजा वश्य करूम भवन्ती स्वाहा कुछ इसी तरह 31 बार आपको इस मंत्र का जाप करना है और जो ये मिश्री के दाने हैं इनको फोटो पर चढ़ा देना है और फूक माननी है इस तरह जी हाँ 31 बार आपको ऐसा करना है और इसके बाद आपको एक मोमबत्ती लेनी है मोमबत्ती को जलाना है और इस तरह मोमबत्ती का जो प्रकाश है वो पूर्ट तूप से आपकी जो फोटो है जिस पर आप वर्शी करन करना चाहते हैं उस फोटो पर पढ़ना चाहिए यह रेखिए यह मोमबत्ती आपको जलानी है और इस तरह से करना है कि इसका जो प्रकाश है वो इस फोटो पर पढ़े और मंत्र का उचारन करना है 31 बार और जब यह मोमबत्ती पूर तहा जल जाएगी दोस्तों इसको पूरा जलाना है और इसका जितना भी मोम इस फोटो पर गिरेगा इस फोटो पर उस मोम को गिरेगा उसको इकत्वित कीजिए सारे मोम को मिश्री के दानों को और इस फोटो को इस तरहा समेट कर इस तरहा इने इखटा करकर एक ऐसी जगा गार दीजिए जहां किसी का भी पहुँचना नामूंकिन हो जी हां जहां कोई भी ना पहुँच पाए उस जगा इस फोटो को इस मिश्री के दानों को और इन मोम को गार दीजिए अगर आप ऐसा करते हैं तो विश्री करन पूरा होता है और मात्व दो से तीन दिन के अंदर वो व्यक्ति स्वयम आपके पास आएगा आपसे बात करना च चाहेगा अगर आप चहाते हैं कि ऐसा हो तो ऐसा कीजिए और इस मंत्र का इस विधी का सही तरीके से प्रयोग कीजिए और अपने आपको खुश रखिए दोस्तों मैं आपको बिता दूं कि अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या कोई दिक्कत आपको आती है इस विधी को लेकर कोई दिक्कत आती है कोई समस्या आती है कोई अन्य समस्या आपको है जिसका समधान आप करकर के ठक गए हैं लेकिन समधान नहीं मिल रहा तो हमारी गुरु माता के पास आपकी हर समस्या का समधान है जी हां तो जो आपको नंबर दिखाया जारें दिए गए नंबर पर गुरु माता को फोन कीजिए, आप WhatsApp कॉल भी कर सकते हैं, या Message कॉल भी कर सकते हैं, आप उनसे Message पर भी बात कर सकते हैं, और अपनी समस्या बताएं, और अपनी समस्या का समधान गुरु माता जी द्वारा पाएं, तो दर्श को अपनी समस्या का समधान कीजिए, गुरु माता को फोन कीजे, उनसे बात कीजे और अपनी समस्या को अपनी परेशानी और खुच से दूर भगा कर एक खुच हाल जिन्दगी दीजे, जै मातली